हाय, Veer Tutorial में आपका स्वागत है। मैं रवि वर्मा बात कर रहा हूँ। आज मैं आपको सिखाऊंगा corel draw में हम वर्क कैसे करते हैं और डिज़ाइनिंग कैसे करते हैं, ये करना मैं आपको सिखाऊंगा। सबसे पहले आपके सिस्टम में, जिस सिस्टम में आप काम कर रहे हैं उस सिस्टम में corel draw इंस्टॉल होना बहुत कंपलसरी है। सबसे पहले आप corel draw को इंस्टॉल कर लें। इंस्टॉल करने के बाद इस तरीके का आपका सामने आइकन आएगा, जैसा कि डेस्कटॉप पर मेरे आइकन बना हुआ है corel draw 14। इस तरीके से इसको हम डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद हमारा corel draw 14 ओपन होने लगेगा और ओपन होने के बाद इस तरीके से आपका ओपन हो जाएगा। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, न्यू ब्लैंक डॉक्यूमेंट पर जाना है और उस पर लेफ़्ट क्लिक करेंगे माउस का, हमारा इस तरीके से पेज नया ओपन हो जाएगा। और और मैं आपको सबसे पहले ये बताना चाहूँगा कि ये सामने हमारे ये corel draw 14 का सॉफ्टवेयर जो है वो ओपन हो गया, जिसमें हम डिज़ाइनिंग का काम करेंगे, जैसे कि लोगो, बैनर, काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो डिज़ाइनिंग का हम पार्ट्स बना सकते हैं। अब सबसे पहले मैं आपको बेसिक सिखाऊंगा कि हम corel draw को यूज़ कैसे करते हैं और उसको कैसे कैसे हमें काम करने के लिए चाहिए। तो सबसे पहले हम लेफ़्ट साइड में जाएंगे। लेफ़्ट साइड में आप देखेंगे कि यहाँ टूल्स बने हुए हैं जो हमारे डिज़ाइनिंग के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण काम करता है। और यहाँ राइट साइड में आप देखेंगे, राइट साइड में हमारे सारे कलर पैलेट्स बने हुए हैं। कलर पैलेट्स में आप देखेंगे कि यहाँ पर बहुत सारे कलर हैं, ब्लैक है, वाइट है, ब्लू है, बहुत सारे कलर हैं। तो कलरों का तो यहाँ बहुत सारा भंडार है, कितना भी कलर यूज़ कीजिए, कैसे भी कलर बनाइए, नो प्रॉब्लम। और सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि पेज नया ओपन करने के लिए यहाँ पर बना हुआ आइकन बना हुआ है छोटा सा, इस पर क्लिक करेंगे तो नया पेज ओपन हो जाता है। जैसे दो पेज हो चुके हैं। जैसे हमें देखना है कि हमारा दूसरा पेज कैसे ओपन हुआ है, तो हम विंडो में जाएंगे और यहाँ देखेंगे ग्राफिक टू, यानी कि दो पेज हमारे इस टाइम ओपन है। तो और ऊपर हमारे सारी files, layout, arrange, effect, bitmap, text, table, tools, window, बहुत सारी ऑप्शन हैं जो डिज़ाइनिंग के लिए हमारे यूज़ हैं। और जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे और वैसे वैसे हम इनके बारे में आपको बताते जाएंगे। सबसे पहले मैं आपको सिर्फ बेसिक बताऊंगा। सबसे पहले लेआउट पे आते हैं कि हमें अपने पेज का लेआउट किस तरीके से बनाना है और कैसे बनाना है, इसका साइज़ हम कैसे चेंज कर सकते हैं। जो हमारा ये सामने पेज है वो पेज का साइज़ हम कैसे चेंज कर सकते हैं और इसका साइज़ हमें क्या रखना है। अब यहाँ पर हम देखेंगे ऊपर टॉप पर, यहाँ पर हमारे पेज के बहुत सारे साइज़ ऑलरेडी बने हुए हैं। हर तरीके के साइज़ है, letter, legal, A three, A five, हमें जो साइज़ चाहिए वो साइज़ हम यहाँ से पिक कर सकते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं बहुत सारे साइज़ हैं। ये तो हमारी बात हो गई अभी साइज़ की। अब हमें साइज़ अपने अकॉर्डिंगली चाहिए कि हमें साइज़ क्या चाहिए। वो साइज़ लेने के लिए हमारे यहाँ पर दे रखा है ऑप्शन, यहाँ पर हमारा हाइट विड्थ दोनों चेंज कर सकते हैं, कोई भी साइज़। सबसे पहले आप यहाँ देखेंगे कि मिलीमीटर, यहाँ पर डायमेंशन जो दे रखी है वो इंचेस में यूज़ कर सकते हैं, मिलीमीटर में, पिक्सल में, पॉइंट में, पिक्सल में, बहुत सारे साइज़ हैं किसी में। जैसे ये जो वर्क फ़िलहाल जो वर्क जो होता है वो इंचेस में कर लेते हैं, करने वाले मिलीमीटर में भी करते हैं। तो मैं यहाँ पर फ़िलहाल मैं इंचेस में आपको साइज़ करना दिखा रहा हूँ और ये आप देखेंगे कि साइज़ देने के लिए हमने यहाँ पर कस्टम साइज़ मुझे अगर चाहिए 200 बाई, इसकी मैंने विड्थ इसकी 200 कर दी है और मैंने इसकी हाइट भी 200 कर दी और एंटर मारेंगे तो हमारा ये साइज़ हमारे सामने आ गया है 200 बाई 200 इंचेस। इस तरीके से हम साइज़ कुछ ले सकते हैं। जैसे कि बेसिकली हम एक आइडिया के लिए आपको दिखाते हैं कि विजिटिंग कार्ड हमें बनाना है तो विजिटिंग कार्ड का साइज़ लेना है पेज का, तो विजिटिंग कार्ड का साइज़ नॉर्मली हाँ, छोटा साइज़ अगर बनाते हैं तो 3.5 यानी कि साढ़े तीन बाई टू, साढ़े थ्री पॉइंट फाइव बाई टू का हम अगर पेज मारेंगे, एंटर मारेंगे यहाँ पर, तो हमारा ये साइज़ आ गया। ये देखने में बड़ा लग रहा है बट ये बड़ा है नहीं। इसको हम जूम आउट करेंगे तो ये देखिए आपके सामने ये पेज छोटा हो गया। ये बहुत छोटा साइज़ है। तो हमारे सामने ये साइज़ एक विजिटिंग कार्ड का साइज़ आपके सामने आ गया है। इस तरीके से हम कोई भी साइज़ ले सकते हैं, लेटर हेड बनाने के लिए, लोगो बनाने के लिए और बुक का फ्रंट पेज design करने के लिए हम यहाँ पर साइज़ का चेंज कर सकते हैं। बाकी अभी हमारा ये साइज़ जो है लैंडस्केप में है, इसको हम यहाँ से पोर्ट्रेट भी साइज़ कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ क्लिक किया हमने तो हमारा पोर्ट्रेट साइज़ हो गया और यहाँ पर हम क्लिक करेंगे तो हमारा लैंडस्केप में साइज़ हो जाएगा। इस तरीके से। और ये मैं आपको बता ही चुका हूँ साइज़ वगैरह चेंज करने के लिए, मैं डायमेंशन चेंज करने के लिए। अब बाकी हम यहाँ आगे आते हैं तो हमारा यहाँ नोट्स हैं। नोट्स को हम यूज़ करेंगे, आगे चलेंगे तो उसको बताएंगे इसका यूज़ कैसे होता है। वैसे नोट्स के साइज़ ऊपर नीचे करने के लिए होता है, बट हम इसको आगे बढ़ेंगे तो बताएंगे यहाँ कैसे कैसे चेंज होता है। और ये हमारा डुप्लीकेट डिस्टेंस आता है, इसको डिस्टेंस को चेंज करने के लिए ये भी हम आपको आगे बताएंगे। तो बेसिकली अभी हम हमको आपको बेसिक बता रहे हैं कि हमारा बेसिक में क्या-क्या होता है। अब आइए राइट साइड में। राइट साइड में हम देखेंगे कलर्स दे रखे हैं, बहुत सारे, बहुत सारे कलर हैं, बॉटम में भी कलर हैं। तो यहाँ पर हमारे बहुत सारे कलर हैं, जैसे कि आपके इसको यहाँ से उठाया हमने तो ये कलर आ गया यूनिफॉर्म कलर, इसको डिलीट मार देते हैं। यहाँ से भी उठाया, इसको भी डिलीट मार देते हैं। तो अब आपको ये पता होना चाहिए कि कलर हमारे कहाँ से आएंगे। जैसे कि आपके पास नहीं है, आपके नन नन हो रखा है, तो आप कैसे उसको ओपन करेंगे ये मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले हम जाएंगे विंडो में, विंडो में जाएंगे हम कलर पैलेट में। कलर पैलेट में यहाँ पर बहुत सारे कलर हैं। तो हमारा जो इंडिया में जो कलर यूज़ करते हैं वो हम सी एम वाई के पैलेट में यूज़ करते हैं। तो हम यहाँ सी एम वाई के क्लिक करेंगे तो हमारे यहाँ पर ये डायलॉग बॉक्स आएगा, इसके अंदर बहुत सारे कलर हैं। अब दूसरी चीज़ ये है कि हम बीच में तो रखेंगे नहीं, जो बीच में रख के हम इसको design कर पाएंगे इम्पॉसिबल। इसको लेकर हम राइट साइड में यहाँ पर मूव करके यहाँ पर शिफ्ट कर सकते हैं जो हम कलर एक साइड में हो जाएगा और हम बाकी हम जब डिज़ाइनिंग करेंगे तो हम यहाँ से कलर पिक ईजिली कर सकते हैं। ये तो बात कलर्स की हो गई। कलर्स होने के बाद ऊपर प्रॉपर्टी के पास जाएंगे, वहाँ पर राइट क्लिक करेंगे माउस का, यहाँ पर हमारे मेन्यू बार दे रखा है, मेन्यू बार पे हम क्लिक करेंगे तो हमारा ये मेन्यू बार गायब हो गया। और फिर राइट क्लिक करेंगे, फिर मेन्यू बार पे क्लिक करेंगे तो हमारा ये मेन्यू बार आ गया। इसी तरीके से स्टेटस बार है, स्टेटस बार पे क्लिक करेंगे तो नीचे वाला आप जब देख रहे हैं नीचे सारा वो डिलीट हो गया है, जो हिडन हो गया है। और फिर हम क्लिक करेंगे स्टेटस बार पे तो हमारा वो स्टेटस बार आ गया है। इस तरीके से स्टेटस बार लेके आ सकते हैं। और दूसरी चीज़ ये कि नीचे जो हमारा दे रखा है वो पेजेस के लिए दे रखे हैं, हमें पेजेस चाहिए, ये हमारा पेज वन है, हमें और पेज चाहिए तो यहाँ क्लिक करेंगे तो हमारा पेज टू आ गया, ये डबल क्लिक हो गया था I think मेरे से। और यहाँ पर और एक पेज चाहिए तो पेज फोर आ गया, और चाहिए तो पेज फाइव आ गया। इस तरीके से बहुत सारे पेजेस हमारे सामने आते जाएंगे, जितने पेजेस हमें चाहिए उतने पेजेस। अब मैं आपको चीज़ एक और सिखाता हूँ, जैसे इस पेज का मुझे नाम चेंज करना है, रीनेम करना है, तो कैसे करेंगे ये मैं आपको बताता हूँ। यहाँ से हम राइट क्लिक करेंगे, यहाँ पे हमें ऑप्शन दे रखा है पेज रीनेम। ये अब सामने आपके एक डायलॉग बॉक्स आएगा छोटा सा, और इसमें जैसे पेज का नाम दे दिया, जैसे मैंने विजिटिंग कार्ड का साइज बनाया था तो मैं विजिटिंग कार्ड का नाम दे देता हूँ V I S I T I N G, visiting card. तो ये मुझे पता रहेगा कि विजिटिंग कार्ड का पेज है, तो यहाँ मैं ये देखिए यहाँ पर आ गया ना विजिटिंग कार्ड। तो बेसिकली ये पेज जो हमारा विजिटिंग कार्ड का, नेक्स्ट पेज पे जाएंगे तो हमारा विजिटिंग कार्ड नहीं होगा, हम कुछ और साइज भी कर सकते हैं इसका। जैसे इसका हमने साइज कर दिया सिक्स बाई सिक्स, एंटर मारेंगे तो हमारा सिक्स बाई सिक्स का हो गया। और हम विजिटिंग कार्ड साइज पे जाएंगे तो हमारा ये विजिटिंग कार्ड साइज गायब हो गया। नो, अब ये पूछेंगे कैसे हो गया, ये मैं बताता हूँ आपको। क्योंकि सेम साइज इसलिए हुआ है, हमें यहाँ पर अपने apply page layout to current page only, यानी कि जो फर्स्ट वाला पेज है वो साइज हम जब नेक्स्ट पेज करते हैं तो वो साइज वहाँ पर ना हो, इसलिए हम इसको क्लिक करते हैं। अब जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, ये सारे पेज में डिलीट करता हूँ, मैं आपको डीपली समझाता हूँ। Delete page delete, right click करके यहाँ से राइट क्लिक किया, पेज डिलीट, फिर राइट क्लिक क्लिक और page delete, right click page delete. अब जैसे कि हमने विजिटिंग कार्ड का जो साइज़ रखा था वो साढ़े तीन बाई दो का रखा था, तो एंटर मारेंगे, साढ़े तीन बाई दो का पेज आ गया, ठीक है। अब नेक्स्ट पेज मुझे चाहिए फाइव बाई फाइव का, तो कैसे करेंगे, यहाँ पर हम जाके नेक्स्ट पेज लेंगे, हमें ये जैसे कि सिक्स बाई सिक्स का, एट बाई एट का पेज मान लो, एट बाई एट का पेज मारा और एंटर किया, एट बाई पेज का, एट बाई एट का पेज आ गया। अब विजिटिंग कार्ड का साइज देखेंगे, वो देखेंगे, देखिए हमारा वही साइज है three point five by two inches. और दूसरा पेज हमने जो लिया था एट बाई एट का लिया था। इस तरीके से हम इसका यूज़ करते हैं apply page layout to current page only, जो हम अप्लाई करेंगे फर्स्ट पेज पे वो करंट पेज पे ना जाए, ठीक है।
तो इसलिए है ये। और ये तो हमारे पेजेस की बात होगी। तो बेसिक चीज़ें हमारे यहाँ भी पेज से हैं, टूल्स में है, और बाकी चीज़ें हम आपको नेक्स्ट चैप्टर में सिखाएंगे कि कैसे इसको डिज़ाइनिंग के लिए यूज़ करते हैं। आज के लिए सिर्फ इतना ही। Good bye.